तो आज के इस वीडियो में लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Excel में फाइल पाथ कैसे देते हैं ठीक है बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है आज यूज करेंगे Microsoft Excel पर Basic Select Advanced तके वीडियो देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्स का लिंक पतिया है वहां से जाकर कि आप वीडियो देख सकते हैं तो चली शुरू करते हैं आज का वीडियो अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर मैक्रोट एकसल की फाइल ओपन कर रखी है अब अगर यहांपर हमें फाइल पात देना है तो हमने इस इसको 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 तो थाइल करेंगे उसके बाद हमें टाइप करना है C-E-L, तो जब आप C-E-L करेंगे तो दीखे, नीचे देखे, C-E-L लिकर क्या आ गया function, इस पर क्लिक कर दीचे, तो यह bracket open हो गया, अब यहाँ पर हमें लगाना है semi-colon, ठीक है, मैं semi-colon यहाँ पर लगा दिया, जब semi-colon लगाएंगे तो देखे, फाइल पाथ यहाँ पर आ गया, ठीक है, C-Drive में user अविश्री desktop करके है, इस फाइल का नाम है worksheet, ठीक है, तो यह फाइल पाथ यहाँ बन करके आ गया,